स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल Shruti Classes पर। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्रिक जानेंगे किसी भी संख्या का 11 से गुणा कैसे करते हैं, ठीक है? चाहे वो टू डिजिट नंबर हो या फिर थ्री डिजिट नंबर हो, उसको 11 से गुणा कैसे करेंगे कम समय में, ये आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। चलिए देखते हैं। मान लीजिए हमको करना है थर्टी थ्री और इलेवन का गुणा, ठीक है? पहले हम लोग टू डिजिट नंबर को लेके चलेंगे, ठीक? टू डिजिट में हमने कौन सा क्वेश्चन लिया? थर्टी थ्री और इलेवन को गुणा करना है। इसको ट्रिक में सीखेंगे कि कैसे कम समय में इसको करना है, ठीक? पहले क्या करेंगे, इधर की संख्याओं को गुणा करेंगे, ठीक है? थ्री वन ज़ा थ्री लिख दीजिए, ठीक? इधर की संख्याओं को गुणा करिए, थ्री वन ज़ा थ्री लिख दीजिए। फिर क्या करिए, इन दोनों को जोड़ दीजिए, तीन प्लस तीन छः, वो लिख दीजिए बीच में, हो गया हमारा क्वेश्चन सॉल्व। कितना कम समय में कर लिया, कितना इजी था, देखा आपने क्या किया। थर्टी थ्री को इलेवन से गुणा करना था, पहले यूनिट डिजिट को multiply कर दिया, थ्री वन ज़ा थ्री लिख दिया, फिर लास्ट की गिनतियों को, फिर लास्ट की गिनती को multiply कर दिया, थ्री वन ज़ा थ्री लिख दिया, फिर जो हमारा थर्टी थ्री था उन दोनों को जोड़ करके बीच में लिख दिया, थ्री सिक्सटी थ्री आ गया आंसर। या फिर ऐसे भी कर सकते हैं, पहले यूनिट डिजिट को multiply करिए, लिख लीजिए, फिर दोनों को प्लस कर लीजिए, बीच में लिख दीजिए, फिर लास्ट की गिनती को multiply कर लीजिए और लास्ट में लिख दीजिए, आ गया हमारा आंसर, है ना? इजी था। चलिए अब एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमारा क्वेश्चन है सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर को करना है इलेवन से, ठीक है? कैसे करेंगे इसको बताइए, चलिए करिए। पहले क्या करेंगे, इधर की गिनती को multiply करेंगे, फोर वन ज़ा फोर कर लिया। फिर क्या करेंगे, जो ऊपर की दो संख्याएं सिक्सटी फोर को इलेवन से करना था ना, तो सिक्सटी फोर को क्या कर लेंगे, प्लस कर लेंगे। छः प्लस चार कितना होता है, दस, ठीक है? तो ज़ीरो लिखा और एक कैरी कर दिया। क्या किया हमने, बीच जो हमारा इलेवन से हमको जिस संख्या का गुणा करना था उन संख्याओं को जोड़ लिया, कितना आएगा, छः प्लस चार दस आएगा। दस को हम लोग को एक ही डिजिट लिखना है इसलिए ज़ीरो लिखेंगे और वन कैरी चला जाएगा, फिर उस कैरी को इसी में जोड़ देंगे। अब इधर क्या करना है, इन दोनों को गुणा करना है, सिक्स वन जा सिक्स प्लस वन सेवन, हमारा आंसर कितना आएगा, सेवन जीरो फोर। आप चाहे गाइस कैलकुलेटर उठा के चेक कर लीजिए, यही आंसर आएगा, ठीक है? बहुत ही इजी, बहुत ही अच्छा मेथड है ये। आप इसको एग्जाम्स में बहुत अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं और अपना टाइम भी बचा सकते हैं, है ना? चलिए एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमें करना है नाइन्टी एट और इलेवन, नाइन्टी एट और इलेवन को कैसे करेंगे? उसी ट्रिक से करेंगे। एट वन ज़ा एट लिख लिया, फिर इन दोनों को जोड़ लीजिए, नाइन प्लस एट कितना होता है? सेवनटीन, सेवन लिखा, वन क्या है? नाइन वन ज़ा नाइन प्लस वन टेन, क्या आएगा यहाँ पे? टेन आएगा, वन ज़ीरो सेवन एट, ये हमारा आंसर होगा, ठीक है। क्या किया, इधर की संख्या को गुणा कर लिया, एट वन ज़ा एट, फिर नाइन्टी एट को जोड़ लिया, कितना है? सेवनटीन, सेवन लिखा, वन कैरी गया, फिर इधर की संख्या को गुणा करेंगे, नाइन वन ज़ा nine plus one ten, one zero seven eight हमारा आंसर आ गया, ठीक है। अब चलिए और क्वेश्चन देख लेते हैं। और मान लीजिए क्वेश्चन है फिफ्टी टू इंटू इलेवन, ठीक है, फिफ्टी टू और इलेवन को करना है, कैसे करेंगे? पहले इधर की संख्या को गुणा करेंगे, लिख लेंगे टू वन ज़ा टू। अब क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ देंगे, five plus two seven, seven लिख लिया, फिर इधर की संख्या को गुणा कर देंगे, फाइव वन ज़ा फाइव आ गया, यही हमारा आंसर होगा फाइव सेवन टू, ठीक है। अब और क्वेश्चन देखेंगे प्रैक्टिस के लिए, चलिए और देख लेते हैं। जैसे कि है मान लीजिए एट्टी नाइन, एट्टी नाइन को करना है इलेवन से, तो कैसे करेंगे? पहले इधर की संख्या को नाइन वन ज़ा नाइन, फिर इन दोनों को जोड़ लेंगे, एट प्लस नाइन कितना होता है? सेवनटीन, सेवन, वन कैरी। अब इधर की संख्या को गुणा करिए, एट वन ज़ा eight plus one nine, answer आ गया हमारा नाइन सेवन नाइन, ठीक है। समझ में आया कैसे था, कितने ईजिली हमने कर लिया सॉल्व कम समय में। अब हम लोग देखेंगे थ्री डिजिट नंबर का multiply कैसे करते हैं। देखिए मान लीजिए हमारा क्वेश्चन है three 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 into eleven, ठीक है। इलेवन से ही थ्री डिजिट नंबर को कैसे multiply करेंगे, चलिए देखते हैं। उसी मेथड को हमें अपनाना है, थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। अब क्या करेंगे, पहले दो संख्याओं को प्लस करेंगे, थ्री प्लस थ्री सिक्स, फिर इन दो संख्याओं को प्लस करेंगे, थ्री प्लस थ्री सिक्स, फिर इसको और इसको गुणा कर देंगे लास्ट की अंक संख्या को, थ्री इंटू वन थ्री, आ गया हमारा आंसर थ्री सिक्स सिक्स थ्री, ठीक है। आप चेक कर लीजिए, देख लीजिए, यही आंसर आएगा। और ना यकीन हो तो कोई भी संख्या अपने मन से उठा लीजिए और उसको इलेवन से गुणा करके देख लीजिए, इसी ट्रिक से आंसर मैच करेगा आपका, आई गारंटी, आई गारंटी, ठीक है। देखिए और हम लोग क्वेश्चन कर लेते हैं। मान लीजिए हमारा क्वेश्चन है five six four into eleven, ठीक है। हम लोग को फाइव सिक्स फोर को इलेवन से multiply करना है, कैसे करेंगे? उसी ट्रिक को अपनाएंगे। फोर वन ज़ा फोर लिख लिया, अब पहले दो संख्या को प्लस करिए, six plus four ten, zero लिखा, वन कैरी गया, फिर इन दो संख्या को प्लस करिए, five plus six eleven plus one twelve, two लिखा, वन कैरी गया। अब लास्ट की संख्या को गुणा कर दीजिए, फाइव वन ज़ा फाइव प्लस वन सिक्स, कितना आया आंसर हमारा सिक्स टू जीरो फोर। समझ में आ गया कैसे किया? आपकी प्रैक्टिस के लिए आइए हम कुछ और क्वेश्चंस करते हैं। मान लीजिए हमारा क्वेश्चन है सेवन एट वन को इलेवन से करना है, ठीक है। अब चलिए इसको करते हैं, कैसे करेंगे? वन वन ज़ा one, eight plus one nine, seven plus eight Fifteen, five, one carry, seven one ज़ा सेवन प्लस वन एट, कितना आया? एट फाइव नाइन वन। हो गया कितना इजीली सॉल्व, कितना जल्दी कर लिया हम लोगों ने। अब चलिए एक और क्वेश्चन ले लेते हैं, कौन सा अंक लें, मान लीजिए है फोर टू वन, चलिए इसी को कर लेते हैं, four two one into eleven. कैसे करेंगे? वन वन जा वन, फिर इन दोनों को प्लस करेंगे, टू प्लस वन थ्री, फिर इन दोनों को प्लस करेंगे, फोर प्लस टू सिक्स, फिर लास्ट की संख्या को गुणा कर देंगे, फोर इंटू वन फोर, आ गया हमारा फोर सिक्स थ्री वन। ठीक है, आई होप सो आप सभी को समझ में आ गया होगा कितना अच्छा, कितना इजी ट्रिक था। आइए आप सभी को पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल लाइक करिएगा। अगर आप सभी को ट्रिक पसंद आई हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। ठीक है, thank you guys, bye bye.